UP में घटक दलों के साथ BJP की Seat Sharing लगभग तय हो गई है। Apna Dal और Nishad Party के साथ 15 से 17 सीटों पर सहमत बन गई है। हिमांशु मिश्रा मेरे सहयोगी इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जुड़ गए। हिमांशु, Seat Sharing को लेकर सहमति बन गई है या फिर अभी भी मंथन चल रहा है, क्या स्थिति है?
देखिए, बिल्कुल Nishad Party के साथ तो ये कह सकते हैं कि 15 से 17 सीटों पर जो है वो सहमति बन गई है, लेकिन Apna Dal (एस) जो उसकी नेता है अनुप्रिया पटेल का, उन्होंने गृह मंत्री अमित शाह, धर्मेंद्र प्रधान, केशव प्रसाद मौर्य, स्वतंत्र देव सिंह इनसे मुलाकात की थी और उन्होंने 36 सीटों की मांग की थी। और तब ये हुआ था कि देखिए हम उनको जो है आपको 14 या 15 सीटें दे सकते हैं। तब अनुप्रिया पटेल ने कहा था कल वो बात करेंगी अपनी पार्टी में, और उसके बाद आज एक बार फिर से जो है Apna Dal (एस) की जो है मुलाकात हो सकती है देश के गृह मंत्री और BJP के तमाम उन नेताओं के साथ जिनके साथ कल उनकी Seat Sharing को लेकर मुलाकात हुई थी। तो ये कह सकते हैं कि Nishad Party के साथ जो है एक सहमति बन चुकी है, लेकिन Apna Dal (एस) के साथ अभी सहमति बननी बाकी है, क्योंकि पिछली विधानसभा चुनाव के अंदर जो है Apna Dal (एस) ने 11 सीटें लड़ी थी और उनका स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा रहा था, जिसमें से 11 सीटों में से उन्होंने 9 सीटें जो है वो जीती थी। लेकिन Apna Dal (एस) इस बार चाहता है कि 36 सीटों पर वो चुनाव लड़े, लेकिन ऐसा नहीं है कि 36 सीटें उनको दी जाएंगी, लेकिन इतना जरूर है कि उनकी सीटों की संख्या को बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि जिस तरीके से ग्राम पंचायत चुनाव के अंदर वाराणसी और मिर्जापुर के अंदर BJP को डेंट पड़ा था, वो एक महत्वपूर्ण डेंट जो है Apna Dal (एस) की तरफ से पड़ा था, क्योंकि Apna Dal (एस) BJP से अलग होकर चुनाव लड़ा था, तो उसका संज्ञान BJP ने जरूर लिया है। लेकिन इतना माना जा सकता है कि उन्हें भी 15 से 17 सीटें का ऑफर जो है वो दिया जा सकता है। लेकिन अब देखना यह है कि अनुप्रिया पटेल इसके लिए राजी होती हैं या नहीं। लेकिन इतना जरूर है आज एक बार फिर से Apna Dal (एस) की BJP के नेताओं के साथ जो है Seat Sharing को लेकर फाइनल राउंड की बातचीत होगी।
ठीक है हिमांशु, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।